Hello guys, मैं स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel पर। तो गाइस, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि क्या YouTube पे रोज़ वीडियोस डालना चाहिए या दो दिन या तीन दिन का गैप लेकर भी video डालने से चलेगा। तो गाइस, मेरा यह video एक नए क्रिएटर्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल हो सकता है और ये यूट्यूब क्रिएटर के लिए भी। तो गाइस, ये डिपेंड करता है कि किसका कैसा कैटेगरी है, क्योंकि जैसा कि आप लोग देख सकते हैं आशीष चंचलानी भाई का जैसा कैटेगरी है, उनका क्या क्या है कि वो चाह कर भी रोज़ video नहीं डाल सकते, क्योंकि उनका एक कॉमेडी कैटेगरी है, कॉमेडी चैनल का कैटेगरी है। उसमें क्या है गाइज, आपको नहीं भी तो छः दिन, दो, एक सप्ताह कुछ तो लग ही जाएगा, कुछ समय लग ही जाता है। लेकिन हमारा जैसा कि मनोज देव भाई का चैनल है, वो रोज़ वीडियोस डालते भी हैं और वो डाल भी सकते हैं, क्योंकि गाइज़ उनको एक पर्टिकुलर टॉपिक पे informative वीडियोस बनाने रहते हैं। और गाइज़ पहले क्या होता था कि रो, लोग रोज़ वीडियोस डालते थे और एक दिन में तो तीन तीन चार चार वीडियोस डाल देते थे। लेकिन अब क्या है, अब आपको करना क्या है, एक नए क्रिएटर हो तो सुन लो गाइज़, क्योंकि अब आपको रोज़ video डालने से कुछ नहीं होने वाला है। अगर रोज़ वीडियोस डाल भी रहे हो तो सिर्फ एक डालो, और अगर कुछ दिन पे डालते हो तो आपको कैसा वीडियोस डालनी है। तो गाइज़ अब डालना है जो ना, क्योंकि कंपटीशन बहुत बढ़ चुका है, बहुत लोग एक आप टॉपिक पे बना रहे हो video, आप जाके उसको यूट्यूब पे सर्च करके देख लो, एक टॉपिक के ऊपर नहीं भी तो आपको 50 वीडियोस मिल जाएंगे। और उस 50 वीडियोस में आपका video कब आएगा कोई भरोसा नहीं गाइस, आएगा भी नहीं आएगा। इसलिए आपको क्या करना है, अब जो आप बनाओगे वीडियोस वो क्वालिटी बेस्ड बनाना है। क्वालिटी बेस्ड बनाओगे तभी कुछ हो सकता है, क्योंकि अब कंसिस्टेंसी से कोई फ़ायदा नहीं है। आप रोज़ वीडियोस डालते जा रहे हो, कुछ भी डालते जा रहे हो, इसका मतलब ये नहीं कि आपका वीडियोस वायरल हो जाएगा। लेकिन गाइज अगर आप कुछ क्वालिटी बेस्ड, उससे आप कोई क्रिएटर्स का फ़ायदा हो रहा है, कुछ समझ में आ रहा है आपके वीडियोस से, तो वो लोगों के लिए फ़ायदा होगा, तभी आपका video वायरल हो सकता है। तो गाइज़ अगर आप एक नए क्रिएटर को फ़ायदा पहुंचा सकते हो, वो ऐसा video बनाओगे, क्वालिटी बेस्ड बनाओगे, तभी आपका video फ़ायदा कर सकता है, यानी कि वायरल हो सकता है, तभी आपका चैनल ग्रो हो सकता है। तो गाइज़ मैं तो कहूँगा रोज़ video बनाने से अच्छा है कुछ दिन रुक के बनाओ, लेकिन क्वालिटी बेस्ड बनाओ। तो गाइज़ अगर मेरे इस video से आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल यानी कि हेल्प मिलता है तो गाइज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियोस में, और कुछ प्रॉब्लम हो या इशू हो तो कमेंट ज़रूर कर देना। Thank you guys, मिलते हैं अगले video में।